हाई गुद मॉर्निंग सस्यागाल अदाब नमस्काव वना कम एंट जैहिंद कैसो मेरे दोस्तों मैं हूँ आपका अपना लाडला छोटा सार प्यारा सार ननना सा मुनना सार डॉक्टर डॉक्टर नमनीत काल रा जो आज लेकर आए आपके सामने एक बैड निउस बैड निउस हैं कि पीछा छोड़ने का नाम नहीं ले रही कोफिड जा चुका है लेकिन जाते जाते हमारी ऐसी तैसी करके गया है और आने वाला कल आने वाला कल में क्या होगा इस कोविड की जो लॉंग टरम कॉम्प्लिके पार ऑड़ लेकिन इसमें एक नए स्टड़ी हुए है उसके बारे बताना चाहता हूँ एक नए स्टड़ी है जो कोविड है जो उसका वायरस है वहरे अंदर तो जा चुका है बड़ी के अंदर लेकिन इसने वहाँ जाके कुछ और वाइरस को भी रियक्टिवेट करना शुरू कर दिये है जो लेटिंट अवस्था में पढ़े रहते हैं मतलब यह कि आपको कोई वाइरस बच्पन में हुआ और वो बॉड़ी के अंदर बिचारा सोय हुआ हुआ है कहीं कोने में पढ़ा रहते है लेकिन यह जाके उन भाई साब को जगाएगा जगा रहा है उठ उठ भाई मैं भी आ गया हूँ उठ अपना गुरूप बनाते हैं बताने का स्टाइल मेरा अलग है थोड़ा मजाक में बता रहा हूँ लेकिन यह बात सच है फोर एक्जामपल यह जो स्टडी हुई है यह मेंली हुई है आज मैं आपको बताऊं एक जीता जाता एक सबसे बड़ा एक्जामपल मैं खड़ा हूँ आपके सामने उस बिमारी का जिसके अंदर एक वाईरस बच्पन में गया था और जिसने मुझे एक बिमारी थी जिसको कहते है माईल सिक एंसेफलो माईलाइटेस या क्रोनिक फटिक सिंड्रोम और कौन सा वाईरस था यह तो मुझे भी नहीं पता लेकिन बच्पन से वो सिम्टम थे मुझे कि थोड़ा सा चलने पर थकान हो जाना ज्यादा देर खड़े ना हो पाना बीपी का डाउन हो जाना और मैं अपने आपको बाकी लोगों से बलकुल अलग महसूस करता था ये बच्पन में कोई वाईरल फीवर हुआ होगा जो वाईरस बॉड़ी के अंदर चला गया और सुझी मेरी बॉड़ी को इस तरह से बना तिया बहुत कॉंप्रमाइजस करने पड़े लाइफ में हेल्थ के साथ इशूस बहुत आए ब्रेन फोगिंग, एंग्जाइटी, डिप्रेशन जितने सिंटम होते हैं क्रोनिक फटिक सिंड्रॉम के सब मुझे थे और यह थे एक वाइरस की वज़े से आज यह जो स्टडी हुई है इन्होंने इसी मेरी वाली बिमारी जो क्रोनिक फटिक सिंड्रॉम है इसी बिमारी के लोगों के अंदर स्टडी करी है कि इनके अंदर और नॉमल लोगों में अगर कोविड हो जाए तो क्या होगा यानि कि मैं अगर यह बोलूँ कि सबसे अच्छा एक्जामपल मैं ही हूँ इस बिमारी का तो अतिश्योक्ति नहीं होगी क्यों कि यही स्टडी हुई है कि यह लोगों के उपर और नॉमल लोगों के उपर अगर कोविड का वाइरस हुआ तो इससे आगे चलके क्या खेल खिलाने है वो क्या खेल खिला रहा है में यह स्टडी है कि अंदर सोय हुए दूसरे वाइरस को भी जगा देता है जो शायद कभी बच्वन में आपको हुए होंगे कभी चुपचाप जो इसको उने में पड़े हुए हैं उनको जगा रहा है और आपके इम्यून सिस्टम में ऐसे चेंज़ेस कर रहा है कि आने वाले कल में आपकी इम्यूनिटी इंपेर करके कुछ नहीं बिमारियों का जर्म दे सकता है जैसे कि इम्यून से रिलेटेड बिमारियां जैसे कि फटीग, क्रोनी फटीग, ठकान जो मुझे हुआ मुझे तो बच्पन में हो गया मेरा तो कोविड बच्पन से ही चल ला है मेरे अंदर तो यह हालात बच्पन से थे और आज मैंने कितना स्ट्रगल किया वो मैं ही जानता हूँ किस तरीके से मैं आगे बढ़ाऊ यह मैं ही जानता हूँ कोई असान नहीं होता इस बिमारी में और इसके उपर हालगे मैं वीडियो बना चुका हूँ पर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं लेकिन यह जो स्टडी है यह स्टडी यही बता रही है कि इसने आपके बोडी की इम्मिनिटी को चेंज किया और दूसरे वाइरस को जगाया और उन वाइरस को एक्टिवेट कर रहा है और वो वाइरस आप और यह वाइरस सब मिलके आपके अंदर कुछ निया करने की कोशिश में है और वो निया क्या हो सकता है कि आपको नईने बिमारियों का जण्म दिया जा सकता है आपके शरी के अंदर जैसे कि थकान, क्रोनिक फटीग, इम्नोलोजिकल डिजीज, इम््यून रिलेटेट डिजीज लिम्फोमा, एक कैंसर होता है ब्रड का लिम्फोमा तो इस तरह की कुछ विमारियों का जण्म दे सकता है यह करोना वाइरस और यह उनको भी हो सकता है जिनको माइल्ड डिजीज हुई या जिनको पता भी नहीं चला जो पेशेंट एसिम्टोमेटिक थे ये स्टडी में लार्स से आपके सलाइवा से टेस्ट लिया गया वहाँ से पता लगाया गया बड़े सारे टेस्ट हुए लेकिन अब जो EB वाइरस है ये अल्मोस किसी को होता है बच्वन में ठीक है और कहते हैं कि कईयों में वो आगे जाके ग्लंडुलर फीवर में करनवर्ट हो जाता है जिसको किसिंग डिजीज भी कहते हैं इसी EB वाइरस को ये एक्टिवेट कर रहा है ठीक है तो कुल मिलाके ये एक अपना ग्रुप बना रहा है अंदर जाके वाइरस ठीक है दूसरों को भी जगा रहा है कि भाई उठो मैं आया हूँ तो अब हमें करना क्या है सवाल ये कि मैंने तो बता दिया कि ये कहानिया आगे चलके हो सकती है हमारे immunity पे जो असर डाला और जो ये chronic fatigue syndrome होता है जो बिमारी मुझे है और मैंने अभी कुछ दिन पहले ही बितायता है कि मुझे एक और बिमारी का पता चला है इसी बिमारी से related a complication मुझे शायद हो चुकी है जो मैं अभी नहीं reveal करना चाहता हूँ मैं कोशिश कर रहा हूँ किसी तरह से उसको reverse करूँ थोड़ी बड़ी problem है इतना ही बोल सकता हूँ बस आप मेरे लिए दुआ किजिएगा मैं तो सिर्व इतना ही कहूँगा बागी तो मैं बहुत positive रहने वाला इंसान हूँ और मैं सिर्व इतना बोलूँगा कि आपको यह जो mitochondria होता है हमारी body में यह energy का power house होता है इसी में गड़बड होने से ही यह सब chronic fatigue syndrome नाम की बिमारी होती है हाला कि इसको ठीक करने के जो है अब वैसे coengym q10 एक दबा है जो बहुत mitochondria level पे काम करती है अब मैं लेता भी हूँ उसको बीच बीच में तो मैं सिर्व इतना बोलूँगा कि अपना lifestyle ठीक रखेगा और healthy lifestyle रखना पड़ेगा diet आपको ठीक करनी पड़ेगी मैं बारबाब बोल रहा हूँ अब आपको इस लड़ाई को ये जो लड़ाई चल रही है इस COVID ने जो लड़ाई शुरू करी है ये लड़ाई अभी खतम नहीं हुई है COVID तो जा चुका है अल्मोस्ट चला गया है लेकिन आपके अंदर जो लड़ाई इसने शुरू कर दिया आपके शरीक के अंदर जाके जो इसने खेल खेला है उस खेल का खतम करने के लिए उस खेल के अगेंस में आपको बहुत मेनत करनी पड़ेगी समझे और वो मेनत मेनत यही है मैं पहले भी बता चुका हूँ कि बहुत डिसिप्लिन लाइफ जीनी पड़ेगी बहुत योगा, मेडिटेशन, वौक यह सब करना पड़ेगा अपनी डाइट पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा और कोशिश करें जितना हेल्दी डाइट लें बहार का खाना पीना बंद करना पड़ेगा ठीक है, दारू, सुटे इन सब पर लगाम लगानी पड़ेगी नीद अच्छी लेनी पड़ेगी जिसलो, नीद को जिसको हम बिल्कुल इंपोर्टेंस नहीं देते हैं उसको बहुत अच्छे ढंग से करना पड़ेगा उस पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा और कुल मिलाके एक यह बहुत ही आने वाला समय जो आप देख रहे हो, हार्ट अटेक हो रहे हैं यह हो रहे हैं, वो हो रहे हैं और अभी मैं जो देख रहा हूँ मेरे पार इतने पेशिंट आ रहे हैं जितने मैं पिछले 6 महीनों में पॉलिस आइथीमिया के पिशिंट देख चुका हूँ जिसमें फिर ब्लड डोनेट करना पड़ता है और या ब्लड कलोटिंग के चांसे बढ़ जाते हैं जिनका हिमोगलोबिन 17-18 सो उपर हो जाए तो जिसको पॉलिस आइथीमिया वेरा कहते हैं तो ये पहले क्यों पहले तो कभी नहीं देखे तो कहीं ना कहीं आपका जो कोविड है मैं फिर बोल रहा हूँ बॉड़ी में आने वाला वक्त बताएगा कि हमारी बॉड़ी में डरा नहीं रहा हूँ मेरे साथ तो देखो मेरे साथ मैं तो जीता जाता है एक्जामपल हूँ इसके अंदर एक कोविड टाइप का कोई वायरस का भी बच्वन में आया था और उसने मेरी जिन्दगी बदल के रख दी ना तो मैं वो उतना एंजॉय कर पाता हूँ लिक्षन का शिकार हो जाते हैं या फिर उनकी जिन्दगी पचास चालीस पचास साल से उपर नहीं जाती बैड रिडन हो जाते हैं मेरी जंग तो चल रही है कबसे चल रही है क्या बोलू मैं अपने बारे में इसलो लगता है कि शायद चलो परमातना ने उपर वाले ने इतना तो दिया ना मुझे चार हाथ पैर दिये उन लोगों से तो अच्छा हूँ न दिमाग तो दिया न डॉक्टर तो बनाया न भगवान ने काफी कुछ चीज़ें अच्छी भी दी हैं अगर एक बिमारी दी तो चलिए मेनत करिए अपने उपर और जिनकी में कुछ भी नामुम्किन नहीं है और इस कोवीड की मागा नागी साका इसने अंदर हमारे गुल खिलाने आया तो इसको अगर जवाब देना तो आपको अपनी इम्मिनिटी पर काम करना पड़ेगा जो हम बहुत खम सोच ते अपन भी बताये वीडियो में लेकिन मैं यही बोलूँगा कि खाली सप्लिमेंट पर भरोसे मत रही है सुबह उठके आधा पुना घंटा वाक योगा मेडिटेशन एक घंटा बस बार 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 बोलो एक घंटा अपने आपको देना शुरू कर तो अगर नहीं दे रहे हो अगर अब देना शुरू कर तो तो बोकि अब कोविड आपसे यूद कर रहा है डंके पे चोट पड़ी है सामने मोट करी है यूद कर यूद कर यूद कर आने माला अकल क्या लेकर आएगा हमें नहीं पता लेकिन अच्छा भी नहीं आने माला कल यह मैं बतादू डॉक्टरों के पे चोट पड़ी है, सामने मौत खड़ी है, क्रिशन काहार जुनसे, ना प्यार चता दुश्मन से है, युद कर, युद कर, ओ युद कर, युद कर, युद कर, जी हां, युद करना पड़ेगा, मैं तो कब से युद कर रहा हूं, अपने आप से, लेकिन हार मत मानो इतना ही बोलूँगा ना मैंने हार मानी जिन्दगी में कभी तब ही यहां तक पहुंच गया हूँ आज बच्पन-च्पन साल की उमर हो गई है फिर भी लोग कहते हैं कि आप जवान लगते हो आप यंग लगते हो इतनी बिमारियां मैंने जहली हैं मांसिक रूप से, फिजिकल रूप से इसके पर फिर कभी दुबारा से वीडियो बनाँगा क्रोनिक फटिक सिंड्रोम के जो बिमारी मुझे है जो एक कोविड बच्पन में शायद मुझे हुआ था कोविड टाइप का कोई वाइरस जिसने मेरी जिंदगी बदल के रख दी यही वाइरस अब बहुत सारे लोगों की जिंदगी बदलेगा इसी तरह से जो मेरी जिंदगी बदली है तो मैं यही बोलूँगा डंके पे चोट पड़ी है सामने मौत खड़ी है क्रिशन ने कहा अरजुन से युद कर, युद कर, युद कर तो युद करना डरना नहींगे आगे बढ़